जैसा कि अभी आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, मेरे पास ये एक फ़ोटो है जो कि बहुत ही ज़्यादा एकदम ख़राब क्वालिटी, एकदम बोल सकते हैं एकदम ब्लरी है, यहाँ पे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है जूम करने के बाद भी। लेकिन अगर इतने ज़्यादा Blur photo को, इतने ज़्यादा ख़राब फोटो को अगर आप क्लीन करना चाहते हैं बिल्कुल ऐसा, तो वो सिर्फ आप एक क्लिक में कर सकते हैं। बिल्कुल ये एप्लीकेशन एकदम बिल्कुल फ्री है, आपको यहाँ पे किसी भी तरीके की मेंबरशिप बाई करने की ज़रूरत नहीं है। अब किस एप्लीकेशन से मैंने ख़राब फोटो को भी एकदम HD quality में क्लीन कर लिया, ये जानने के लिए आप वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिए। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने वीडियो को इसलिए ब्लर किया हुआ है कि पहले आप मेरी बात सुन लीजिए कि मैं क्या बोलना चाहता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पे आपको फर्स्टली एप्लीकेशन भी बता दूंगा और उसके बाद किस तरीके से आप अपने Blur photo को HD में कन्वर्ट कर सकते हैं वो भी बता दूंगा। यहाँ पे मैंने इस वीडियो को ब्लर इसलिए किया हुआ है कि आपको ये जानना ज़रूरी है कि ये जो एप्लीकेशन मैंने इस वीडियो में बताया हुआ है ये बिल्कुल फ्री है। यहाँ पे आपको आ, फ़ोटो की क्वालिटी वगैरह इन्हेंस करने के लिए आपको किसी भी तरीके की मेंबरशिप बाई करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पे इस एप्लीकेशन में एक लिमिटेशन होगी कि आप एक दिन में सिर्फ तीन बार ही अपने फ़ोटो को इन्हेंस कर सकते हैं, HD quality में कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर जो भी एप्लीकेशन में फीचर दिए हुए हैं वो सिर्फ आप तीन बार ही यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको तीन बार से ज़्यादा यूज़ करना है, अनलिमिटेड टाइम्स यूज़ करना है बिना मेंबरशिप इसकी बाई किए हुए, तो उसके लिए क्या करना है मैं इस वीडियो की लास्ट में बताऊंगा कि वो आप किस तरीके से आ, उस सेटिंग को इनेबल कर पाएंगे जहां पे आप अनलिमिटेड टाइम्स अपने फ़ोटो को क्लीन कर पाएंगे बिना मेंबरशिप बाई किए हुए। तो आप वीडियो को पहले पूरा देखिएगा, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं यही एप्लीकेशन है जिसके थ्रू आप अपने किसी भी Blur photo को इन्हेंस कर सकते हैं, HD quality में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसको आप यहाँ पे डाउनलोड करने के बाद आप ओपन कीजिए। ओपन करेंगे, गेट स्टार्टेड पे यहाँ पे आप क्लिक करिए और इनकी एप्लीकेशन को पहले आप यहाँ पे ये कुछ हाईलाइट फीचर दिखाए गए हैं कि जिस त, किस तरीके से आप कर सकते हैं। आप, आप अपने ब्लैक एंड वाइट फोटो को भी कलरफुल में यहाँ पे कन्वर्ट कर पाएंगे, अपने फोटो को एनिमेटेड भी बना पाएंगे, ठीक है। तो बहुत सारे फंक्शन यहाँ पे दिए गए हैं। तो जब यहाँ पे एप्लीकेशन ओपन ही हो रही है तो आप यहाँ पे देखिए इनके मेंबरशिप आप को यहाँ पे बाई करने का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। लाइफ टाइम के लिए चौदह सौ पचास रुपये और थ्री डेज़ के लिए यहाँ पे एक सौ तीस रुपये आपको पेमेंट करना है। तो जबकि हमें यहाँ पे मेंबरशिप बाई नहीं करनी है तो हम यहाँ पे कैंसिल करते हैं। और अब यहाँ पे फ़ोटो की क्वालिटी आपको इन्हेंस करने के लिए आपको यहाँ पे इन्हेंस के ये ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आप कलराइज करना चाहते हैं, एनिमेटेड बनाना चाहते हैं, या फिर अगर आपके फ़ोटो पे बहुत सारे स्क्रैचेस वगैरह हैं उसको अगर आप ठीक करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप सभी चीज़ें कर पाएंगे, ठीक है। तो जबकि अभी हमें यहाँ पे अपनी फ़ोटो की क्वालिटी को इन्हेंस करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे ट्राई it now पे क्लिक करना है। गॉट it, यहाँ पे आपको परमिशन देनी है आपके फ़ोन के गैलरी की और यहाँ पे आप फ़ोटो चूज़ कर लेंगे कि किस फ़ोटो को आपको क्लीन करना है। तो मुझे ये फ़ोटो क्लीन करनी है। अभी आप इसकी क्वालिटी आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, कितनी ज़्यादा ख़राब है। अगर इसको इन्हेंस करना है तो आपको यहाँ पे इन्हेंस का ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक ऐड प्ले देखने को मिलेगी, तो इस ऐड के लास्ट होने के बाद मैं आपको यहाँ पे क्वालिटी दिखाता हूँ। ठीक है, ऐड ख़त्म हो गया, यहाँ पे कैंसिल करते हैं। और अब आप देखिएगा आफ्टर एंड बिफोर रिजल्ट। पहले ये इमेज कुछ ऐसा था और अब क्लीन होने के बाद आप यहाँ पे क्वालिटी देख सकते हैं। ठीक है, तो अब इस फोटो को अगर आपको डाउनलोड करना है तो डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे ये पिक्सल अप की यहाँ पे मार्क आ जाएगी। तो अगर आपको इसको डाउनलोड लेना है तो आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। स्क्रीनशॉट मैंने ले लिया। ठीक है, अब मैं आपको यहाँ पे आफ्टर एंड बिफोर का रिजल्ट दिखाता हूँ। आ, ये वाली इमेज को हम लोग यहाँ पे क्लीन किया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं क्वालिटी। अगर मैं जूम भी कर रहा हूँ तो यहाँ पे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन अगर मैं यहाँ पे क्लीन कर देता हूँ तो आप यहाँ पे देखिए, ठीक है, क्वालिटी कितनी ज़्यादा इन्हेंस हुई है। अगर मैं इसको दोबारा से क्लीन करूंगा तो इससे भी और अच्छी क्वालिटी वहाँ पे हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने किसी भी Blur photo को इन्हेंस कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक और इमेज को यहाँ पे आपको क्लीन करके दिखा देता हूँ। आ, ये वाली इमेज, इसकी क्वालिटी भी बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। आप यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे होंगे, यहाँ पे कुछ भी उतनी अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है। अब यहाँ पे इसकी क्वालिटी को इन्हेंस करते हैं, ये यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे भी इसको भी स्क्रीनशॉट लेकर आपको दिखा दूँ तो आप देखिए पहले वाली इमेज जो थी वो ये वाली थी। आप यहाँ पे क्वालिटी देख लीजिए, नहीं पता चल रहा है, लेकिन यहाँ पे आप क्वालिटी देखिए, ठीक है, कितनी ज़्यादा क्लीन हो चुकी है इमेज। तो इस तरीके से आप अपने किसी भी ब्लरी फोटो को बहुत ही आसानी से सिर्फ एक क्लिक में क्लीन कर पाएंगे, HD quality में कन्वर्ट कर पाएंगे। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात जो कि मैंने आपको बताया हुआ था कि तीन बार से ज़्यादा आप इस एप्लीकेशन को यूज़ नहीं कर पाएंगे, तो उससे ज़्यादा अगर आपको अनलिमिटेड टाइम्स यूज़ करना है बिना मेंबरशिप के लिए तो उसके लिए आपको एप्लीकेशन पर होल्ड करके रखना है, ऐप इन्फो के ऑप्शन पर चले जाना है। यहाँ पे आपको क्लियर डेटा का ये ऑप्शन है और क्लियर ऑल डेटा, बस ये क्लीन कर देना है। तीन बार जैसे ही लिमिट आपकी ख़त्म हो जाती है आपको बस यहाँ पे क्लियर डेटा कर देना है और अब आप वापस से तीन बार फिर यूज़ कर पाएंगे। ख़त्म हो जाती है तीन बार, वापस से क्लियर डेटा करिएगा और वापस से इस एप्लीकेशन को आप यूज़ कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप अनलिमिटेड टाइम्स अपने मतलब इस एप्लीकेशन को बिना मेंबरशिप बाई किए हुए यूज़ कर पाएंगे।
ठीक है, तो सेम प्रोसेस को यूज़ करके अगर आपके पास भी कोई एक ख़राब फोटो है, पुरानी फोटो है, अगर आप उसको HD में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर इसमें तीन बार अगर आप यूज़ कर लेते हैं, लिमिट ख़त्म हो जाती है, तो वापस से आप एप्लीकेशन की पूरी की पूरी हिस्ट्री यहाँ पे डिलीट कर देंगे और वापस से आप तीन बार फिर से यूज़ कर पाएंगे इस एप्लीकेशन को। तो बस फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।